नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कहा जाता है कि अगर किसी चीज को प्रमाणित करना है तो उसका एक प्रमाण यानी कि प्रूफ सामने होना चाहिए। आज मैं आपके सामने एक ऐसा ही प्रमाण लेके आया हूं, ऐसे ही कुछ प्रूफ लेके आया हूं। आप देख रहे होंगे अभी मैं बात कर रहा हूं एक क्वेश्चन पेपर की जो कि कंडक्ट किया गया, जो कि एक सीडीएस एग्जामिनेशन की मैं बात कर रहा हूं, जो कि कंडक्ट किया गया था सिक्सटीन्थ ऑफ अप्रैल 2023 में। और बेसिकली मैं यहाँ पे आपको क्या दिखाने वाला हूं, मैं आपको दिखाने वाला हूं कि कितने क्वेश्चंस कनेक्ट हुए हैं बच क्लास नोट से, जो इंग्लिश की क्लास में बच्चों को पढ़ाया गया था, जो इंग्लिश की क्लास में बच्चों को कंटेंट सिखाया गया था या उनको दिया गया था, किस किस तरह से क्वेश्चन वहां से कनेक्टेड मिले हैं। अगर मैं सीडीएस एग्जामिनेशन की बात करता हूं, वैसे तो सीडीएस एग्जामिनेशन में 120 क्वेश्चन आते हैं, 120 क्वेश्चन आप लोगों ने लगभग दो घंटे में कवर करना होता है, ठीक है। तो जो हमारे विद्यार्थी यानी कि जो स्टूडेंट्स हैं वो तो आके बता रहे हैं कि सर लगभग 50 से 60 क्वेश्चन इस पेपर के अंदर एज इट इज कनेक्ट हुए हैं। मैंने कुछ सैंपल क्वेश्चंस उठाए हैं, देखो क्योंकि 50-60 क्वेश्चन तो वीडियो बहुत लंबा हो जाता, तो मैं इतना लेंदी वीडियो तो शायद नहीं बना पाऊंगा, लेकिन फिर भी अगर आप कहते हैं कि सर और क्वेश्चन का प्रूफ दे दो, तो definitely I am standing over here, मैं वो प्रूफ जरूर आप लोगों के सामने लेके आऊंगा। चलिए काम करते हैं, उन क्वेश्चंस के साथ साथ ना उन क्वेश्चन को सॉल्व करने की भी आ, कोशिश करेंगे कि वो उसका रूल क्या एप्लीकेबल हुआ उस क्वेश्चन में, क्वेश्चन एग्जाम के अंतर्गत किस तरह से आया, किस तरह से उसका रूल है और किस तरह से आपको वो क्वेश्चन सॉल्व करना चाहिए था। आ जाइए, तो हम सीधा पहला क्वेश्चन देख रहे हैं और आप लोग देख रहे होंगे यहां पर एक क्वेश्चन दिया हुआ है, कह, क्वेश्चन कहता है, अगर आपको ठीक से क्वेश्चन नहीं दिख रहा तो इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, एंड आई होप जूम करके आपको साफ साफ क्वेश्चन चमक जाएगा। चलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कहता है without health there is no happiness. आप अगर इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो इसमें क्या कॉन्सेप्ट आया हुआ है यहां पर, ये देखिए हैप्पीनेस, हैप्पीनेस एक शब्द दिया गया है और पूछा गया है कि हैप्पीनेस कैसा कॉन्सेप्ट है। कहने का मतलब क्या ये नाउन है, प्रोनाउन है, एडजेक्टिव है या वर्ब है। अब आप ना खुद से इसको सॉल्व करने की कोशिश करना। अगर मैं आपको क्लास नोट्स का भी कुछ प्रीव्यू दिखाता हूं, देखिए अगर मैं क्लास नोट्स का रिव्यू दिखाता हूं, यहां देखिए आप आ, लास्ट में देखेंगे, ठीक है, ये देखो क्लास नोट्स। हमारे क्लास नोट्स क्या कहते हैं, हमारे क्लास नोट्स कहते हैं कि भैया ये एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है। कब एब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है? अगर किन्हीं शब्द के अंत में यानी कि कुछ सफिक्स मिल जाए, C E I T Y T Y R Y N E double S, अगर किसी शब्द के लास्ट में एन ई डबल एस मिल जाता है तो वो नाउन कहलाता है। वापस से क्वेश्चन पे आते हैं, वापस से क्वेश्चन पे आते हैं, तो हम जो क्वेश्चन पे आ रहे हैं, देखिए अब यहां पर वर्ड कहता है हैप्पीनेस, तो हैप्पीनेस का मतलब क्या हो गया, हैप्पीनेस हो गया भैया नाउन। तो जिस बच्चे का ये पेपर है वो भी बहुत करेक्ट इसको आंसर को लगा के आया है, ठीक है, एज इट इज क्वेश्चन मिला है, राइट। आगे बढ़ते हैं, अगर इस क्वेश्चन के आगे बढ़ा जाए, ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करी जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन यहां से और देख लेते हैं।
थोड़ा सा मैनेज करके चलेंगे, थोड़ा सा देखेंगे कि भैया कौन कौन से क्वेश्चन हम लोग कनेक्ट कर पा रहे हैं। तो सेकंड क्वेश्चन आप लोग की स्क्रीन पर है, कहता है they tried to find fault with us. तो वो क्या फाइंड आउट करने की कोशिश कर रहे हैं हमारे अंदर, ठीक है, फॉल्ट। वापस देखोगे कॉन्सेप्ट को तो कहा, कहा जा रहा है कि जो टू है, टू यहां पर क्या है, बेसिकली तो पूरा अंडरलाइन इनको करना चाहिए था। तो टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यहां पे इन्होंने दिया हुआ है और टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म को इन्होंने पूछा हुआ है। पार्टिसिपल है, वर्ब है, इन्फिनेटिव है या जेरंड है। अब देखो सिंपल सी बात अगर देखी जाए तो यहां पे आंसर बच्चे ने लगाया हुआ इन्फिनेटिव। एक काम करते हैं, सीधा क्वेश्चंस के अंदर भी देख लेते हैं, और अगर क्वेश्चन के अंदर देखा जाए तो यहां देखिए, नोट्स के अंदर देखिए, आप लोग को यहां पर साफ-साफ लिखवाया गया है, आप लोग को यहां पर क्लियरली दिखाई दे रहा होगा, infinitive is used in form of to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। यहां देखिए कहां है ऑप्शन, ऑप्शन में आप लोग देख सकते हैं, जैसे यहां दिया गया है, <clears throat> यहां दिया गया है, ऊपर देखिए इन्फिनेटिव का कॉन्सेप्ट दिया गया है, सेंटेंस दिया गया है, समथिंग वी गेट there in, एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, यहां देखिए I want to write, infinitive to plus verb की फर्स्ट फॉर्म। तो जब मैं टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म की बात कर रहा हूं, ये एक इन्फिनेटिव है, और यहां सेंटेंस कह रहा है आई वांट टू राइट, तो टू के साथ जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यानी कि दो वर्ब को जब हम ज्वाइन करते हैं टू के इस्तेमाल से, तो इन्फिनेटिव बनाता है। तो ये रहा आंसर, आपका आंसर क्या है, इन्फिनेटिव है, और हमारे जो विद्यार्थी है यानी कि जिसका ये पेपर है वो भी बहुत सही आंसर यहां पर लगाकर आया है। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, ठीक है, और क्वेश्चन देख लेते हैं कितनी, कौन सा क्वेश्चन यहाँ पे अटेम्प्ट करा है, ठीक है, किस तरह का क्वेश्चन मिल जाएगा। आ जाइए एक क्वेश्चन की तरफ और बढ़ रहे हैं, ठीक है, एक क्वेश्चन यहां से और मैनेज करते हैं। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है अलास ही इज डेड। क्वेश्चन समझना क्या बोला गया है, क्वेश्चन कह रहा है अलास ही इज डेड, और यहां पूछा गया है कि ये जो अलास शब्द है ये क्या है। आप ध्यान से देखो कि चार ऑप्शन दे रखे हैं, डिटर्मिनर है, कंजंक्शन है, प्रीपोजिशन है या इंटरजेक्शन है। अब आपको सीधी सी कहीं नहीं लेके चलता, सीधा लेके चलता है क्वेश्चन आपके क्लास नोट्स पर। अगर क्लास नोट्स को देखते हैं, यहां आ जाइए भैया, क्लास नोट्स कुछ ज्यादा जूम हो रहा है, ठीक है, ऑलराइट। अगर क्लास नोट की बात करते हैं तो क्लास नोट्स पे देखेंगे, यहां देखिए इंटरजंक्शन और एक्सक्लेमेटरी साइन प्लस सेंटेंस, यानी कि किसी सेंटेंस से पहले जब इस तरह के वर्ड आते हैं और एग्जैक्ट अलास ही लिखवाया हुआ है, अगर आपका ध्यान जा रहा है, नहीं दिख रहा और जूम कर देता हूं, और जूम कर देता हूं, ठीक है, टेंशन लीजिए, टेंशन मत लीजिए, फोकस करिए, और यहाँ पे, और यहाँ पे फोकस करते हैं, ठीक है, क्या फोकस कर रहा हूं, देखो भाई यहां पर अलास लिखा हुआ है, ये देखो, ये देखो अलास ही मिल रहा है। अगर आपको एग्जैक्ट क्लियरली दिखाई दे रहा है, क्या मिल रहा है, अलास मिल रहा है, अलास यहां पे क्लियरली हो रहा है, ठीक है। आगे बात करते हैं, आगे बात करते हैं, अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो यहां तक मेरे ख्याल से बहुत अच्छे से आप लोगों को क्लियर हो रहा होगा। आप देखो बिल्कुल क्वेश्चन कनेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है भाई हमारा यहां पर, आ जाओ भाई अगला क्वेश्चन, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है will live in dash an old house. कहां रह रहे हैं भैया? एक पुराने घर में, फिल इन द ब्लैंक से भरा हुआ है। अब ध्यान रखना, हाउस मेरा नाउन है, नाउन से पहले मेरे पास एडजेक्टिव है और एक आर्टिकल है। अब आर्टिकल के पहले मैं क्या दे सकता हूं? आर्टिकल के पहले मैं एडवर्ब दे सकता हूं, और कौन सा एडवर्ब आएगा वो इंपॉर्टेंट यहां पर दे दिया, rather, fairly, quite and prettily, ठीक है। ध्यान रखें क्वाइट यहां पर लिखा, लिखा गया है, जो हमारा स्टूडेंट इसको आंसर करके आया, क्वाइट लगा के आया। रादर का मतलब होता है जितना जो मुझे पसंद नहीं है, फेयरली का मतलब होता है उस हद तक जो मुझे पसंद है, और क्वाइट का मतलब होता है बिल्कुल। तो अगर मैं यहां पे मीनिंग लगाता हूं तो मैं कहता हूं we live in quite an old house. किसमें रहता हूं? बिल्कुल पुराने घर में रहता हूं भाई मैं। अब कहोगे सर कहां है, प्रूफ कहां है? आ जाओ भैया प्रूफ दिखाते हैं आप लोगों को। यहां देखो, इधर देखो, क्लास नोट्स देख लो, ठीक है, क्लास नोट्स देख लो, क्लास नोट्स को बहुत अच्छे से देख लेना और आप, आप ना बिल्कुल फोकस करके चलना। यहां देखो, क्या आप वर्ड देख पा रहे हो नीचे? आप वर्ड देख पा रहे होंगे, ठीक है। क्या लिखवाया हुआ है? यहां जाओ, ये रहा फेयरली, क्वाइट, फेयरली के बराबर में लिखवा रखा है क्वाइट। यहां आ जाओ, रादर ये रहा, रादर ये रहा, तीनों शब्द लाइन में मिल रहे हैं और तीनों शब्द लाइन में मिल रहे हैं। ये क्या होते हैं? ये कहलाते हैं भैया adverb of degree, adverb of degree. आप लोग बहुत अच्छे से समझ पा रहे हैं, ठीक है। कितना कंटेंट एक क्वेश्चन में कवर हो रहा है, लगभग 50% पेपर, 120 क्वेश्चन में 60 भी लगाओ भाई, 50% पेपर एज इट इज मिल रहा है, सोच सकते हैं। चलो आओ आगे बढ़ते हैं, ठीक है, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन भाई, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? यहां आ जाओ, यहां आ जाओ। चलो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है? अगला क्वेश्चन कह रहा है I am playing tennis tomorrow. कल मैं क्या खेल रहा हूंगा? मैं टेनिस खेल रहा हूंगा। अनलेस, कब तक खेलूंगा? अब अनलेस के बाद मुझे क्या चाहिए? It rains, it doesn't rain, it rained, it may rain. Possibility बता रहा है, मॉडल वर्ब है, पास्ट टेंस बता रहा है, डजंट रेन तो इंडेफिनिट है लेकिन नेगेटिव है, अनलेस के साथ नेगेटिव नहीं जाता है। अब आते हैं इसके कॉन्सेप्ट पर। क्लास नोट से आ जाओ। चलो भाई मैं क्लास नोट से समझाता हूं आपको, बहुत अच्छे से क्लास नोट्स दिखाता हूं। तो अगर मैं क्लास नोट की बात कर रहा हूं, यहां देखिए पैटर्न। क्लास नोट क्या कह रहा है? क्लास नोट कहता है कि जब भी मुझे अनलेस मिल जाए, अनलेस के बाद क्या लगाना है? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस लगाना है। क्या लगाना है? अनलेस के बाद प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस लगा रहा है, आपको एज इट इज दिख रहा होगा। तो अगर मैं वापस आपको लेके चलूं क्वेश्चन की तरफ, ठीक है, ऑप्शंस की तरफ, अगर मैं आपको ऑप्शन दिखाता हूं तो आप लोग ऑप्शन देख पाएंगे कि यहां पर अनलेस के बाद पहले वाला क्यों करेक्ट होगा, क्योंकि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट बता रहा है, इट प्लस रेन्स, और रेन यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस और एस कहां लगाते हैं? प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में लगाते हैं, ठीक है। तो आई होप बहुत अच्छे से क्लियर हो रहा है। आ जाओ और देख लेते हैं और कितने क्वेश्चन, गिनते रहना, क्वेश्चन गिनना आपका काम है, मैं मैं बता रहा हूं, मैं साथ साथ आपको कवर भी करवा रहा हूं कि जो क्वेश्चन आया हुआ है वो क्लास नोट्स में करवाया हुआ है, क्या इस रूल के तहत करवाया हुआ है, कैसे करवाया हुआ है और वहां से क्वेश्चन भी कैसे अटेम्प्ट करना है। अगर मैं अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहा हूं, यहां से अगर मैं अगला क्वेश्चन देखता हूं, यहां देखिए आपके पास अगला क्वेश्चन आ रहा है, चलिए अगला क्वेश्चन आ रहा है। तो अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, अगला क्वेश्चन कह रहा है, ठीक है मुझे थोड़ा सा जूम करना पड़ रहा है क्योंकि थोड़ा शायद विजिबल उतना है नहीं, ठीक है। तो the dash of car is unknown. अब सीरियसली बताओ, देखो यहां पे एक रूल एप्लीकेबल होता है वैसे तो नाउन प्रीपोजिशन नाउन का, किसका, noun plus preposition, preposition plus noun plus noun, ठीक है। और मैंने आपको ये बताया हुआ है, वैसे आपको जो, जो लोग रेगुलरली पढ़ाई करते हैं उनको ये भी पता होगा कि जहां जहां मैं नाउन लिख सकता हूं, नाउन के स्थान पे मैं प्रोनाउन भी दे सकता हूं, नाउन के स्थान पे मैं जिरंड भी दे सकता हूं, ठीक है। अब अगर इस वाले क्वेश्चन को सॉल्व किया जाए, हमारे एस्पिरेंट ने आईएनजी वाले फॉर्म को करेक्ट करके आया, आईएनजी वाला फॉर्म यानी कि जिरंड होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, ठीक है। अब जिनको पता है वो इसको सॉल्व कर लेंगे, जिनको नहीं पता वो कंफ्यूज हो जाएंगे। देखो मेकअप नाउन होता है, मेकअप आपको बहुत अच्छे से पता है क्या होता है। मेडअप कोई चीज बनाने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। मेक वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, तो जब मैं यहां पर मुझे नाउन का फॉर्म चाहिए तो मैं मेक का तो यूज नहीं कर सकता, मेक तो मेरी वर्ब होती है, ठीक है। मेडअप एक फ्रेजल वर्ब होती है, मेकअप नाउन भी होता है, ठीक है, और मेकअप वर्ब भी होता है, फ्रेजल वर्ब भी होता है, ठीक है। तो मेकअप का तो यहां से कोई भी सेंस नहीं आएगा, लेकिन मुझे क्या चाहिए, मुझे जिरंड जो कि प्योर नाउन की तरह काम कर रहा है। तो मेरे ख्याल से क्लियर हुआ होगा। अब जरा पॉइंट देख लेते हैं यहाँ पे, सर ये क्लास में कहा करवाया हुआ है, आओ जी प्रूफ देख लेते हैं क्लास में कहा करवाया हुआ है, आ जाओ चले क्लियर करते हैं जरा क्लास में कहा करवाया हुआ है। अगर मैं इस कॉन्सेप्ट को देखता हूं, ठीक है, अजी एक मिनट, अगर मैं इस कॉन्सेप्ट को यहां देखता हूं, आ जाओ, क्या कह रहा है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी, ठीक है, क्या कहती है, के, के, एक मिनट एक मिनट एक मिनट, थोड़ा सा, हाँ एक मिनट, चलो। तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी क्या बनाती है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी बनाती है जिरंड। जैसे smoking is injurious to health, अब स्मोकिंग क्या है, स्मोकिंग यहां पर जिरंड बना रही है, ये रहा concept, noun plus gerund, noun gerund. जब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी किसकी तरह काम करती है, नाउन की तरह काम करती है, तो उसको जिरंड कहते हैं, ठीक है। साफ साफ दिख रहा होगा आप लोगों को। आइए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। तो इतना क्लियर हो गया। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, आपके पास अगला क्वेश्चन आ रहा है। अगला क्वेश्चन यहाँ पे ध्यान रखना, तो आपको एक फ्रेज यहाँ पे पूछा गया है और फ्रेज क्या है, इडियम फ्रेज है। कहा गया है बी इन द सूप। क्या मतलब होता है भाई बी इन द सूप का? अगर मैं बी इन द सूप की बात करता हूं तो इसका मतलब क्या होता है, to be in trouble, to be very healthy, to be good at the work place और to be honest to people. अब एक बार चेक कर लेते हैं क्लास नोट से ये कहां आ रहा है, ठीक है, आ जाओ क्लास नोट से कहां आ रहा है, यहां देखिए, यहां देखिए क्लास नोट्स में, ठीक है, क्या कहता है, be in the soup, same phrase है, मैं जूम करके बताता हूं, मैं जूम करके बताता हूं, ठीक है, लुक एट दिस। चलिए जी, तो बोला गया है बी इन द सूप। तो बी इन द सूप का मतलब क्या है? बी इन द सूप का मतलब है टू बी इन ट्रबल, मुश्किल में होना। हाँ, लेकिन हमारा जो एस्पिरेंट है वो थोड़ा सा गड़बड़ यहाँ पे कर आया है, क्योंकि पहला जो आंसर है ए होना चाहिए था, ना कि बी होना चाहिए था, बट ठीक है। बट आपको मैं ये साथ साथ साक्षात्कार करवा रहा हूं, ये साथ साथ प्रमाण दे रहा हूं कि भाई आप क्लास नोट से कंटेंट को एक बार मैच करा लीजिए, ठीक है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ रहे हैं। अगला क्वेश्चन यहां आप लोगों को क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। क्या कहता है अगला क्वेश्चन? एक और इडियम फ्रेज आया हुआ है और इडियम फ्रेज क्या कह रहा है? इडियम फ्रेज कह रहा है a white elephant, a white elephant, ठीक है, जिसका मतलब क्या होता है? जिसका मतलब होता है एक्सपेंसिव थिंग, वो महंगी वस्तु जो मेरे किसी काम की नहीं होती, that is called a white elephant. तो कहते हैं someone who is completely good, मुझे पूरा पढ़ने की जरूरत ही नहीं है, जैसे इसने समवन दे दिया, क्योंकि व्हाइट एलिफेंट तो मैं वस्तु के लिए यूज करूंगा, पहली चीज, right. Something that has cost a lot of money but has no useful purpose, तो कहीं ना कहीं बी ऑप्शन करेक्ट है, राइट। आज ये एक बार क्लास नोट्स में देखते हैं, क्या क्लास नोट्स में इसको करवाया हुआ है? ठीक है, यहां देखते हैं भाई, क्या क्लास नोट्स में इसका जिक्र है? ये देखिए, a white elephant, very costly, expensive, costly, ठीक है, राइट, समझ में आ गया। तो जब मैं किसकी बात कर रहा हूं? व्हाइट एलिफेंट, तो व्हाइट एलिफेंट का मतलब क्या आ रहा है? White elephant means expensive but useless thing, ठीक है। इसी के आगे अगले कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ रहे हैं, अगला क्वेश्चन देख रहे हैं। आ जाओ, एक और इडियम फ्रेज कहता है अ हॉट पोटैटो, ठीक है, यहां कहीं मेंशन है हॉट पोटैटो, आ जाओ दिखाता हूं आपको क्लास नोट्स में। ये देखो, ये देखो क्या कह रहा है, अ हॉट पोटैटो, क्या कहता है? An issue which is disputed and catching the attention of people, ठीक, यानी कि डिस्प्यूट की हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है। आ जाओ एक बार फोकस करते हैं। तो someone who is very angry, something that is difficult to deal with, और someone who is holier than appears to be और to be unable to decide. तो आंसर क्या होगा? बी आंसर करेक्ट है, यहां देखिए इस फटाफट से, ठीक है। तो कहता है something that is difficult to deal या deal with, right, and hot potato. तो आपको दिख रहा होगा एज इट इज क्वेश्चन, आपको यहां पर भी दिख रहा है एज इट इज क्वेश्चन, आपको आंसर आपको यहां पर भी कंटेंट दिख रहा है, ठीक है। एक और क्वेश्चन देख लेते हैं, आ जाओ भाई, एक और क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहां देखिए। चलो मैं थोड़ा सा इसको और जूम कर देता हूं, क्योंकि जूम करके आपको दिखना बड़ा इंपॉर्टेंट है। थोड़ा सा ब्लर हो जा रहा है, थोड़ा सा ब्लर हो जा रहा है, ठीक है। क्या कह रहे हैं? कह रहे ईदर ही और आई एम मिस्टेकन, ठीक है, या तो तुम्हारी गलती है भाई या तो मेरी गलती है, इधर और। अब देखो चीज अगर देखी जाए यहां से, इधर के बाद एक मेरा ही आ रहा है और, और इधर क्या, क्योंकि इधर के साथ अगर कॉम्बिनेशन देखा जाए तो हम सबको पता है कि ईदर के साथ कॉम्बिनेशन आता है और का, किसका कॉम्बिनेशन? और का। तो ईदर ही और आई।
am mistaken, ठीक है। अब इस सेंटेंस को अगर ध्यान से देखेंगे बेटा तो हमें पता है कि जब भी ईदर और या नीदर नॉर की बात करूंगा तो और या नॉर के बाद वाला जो सब्जेक्ट होता है इसके अकॉर्डिंग वर्ब लगानी है, यानी कि आई के अकॉर्डिंग एम आना चाहिए और एम के बाद मिस्टेकन है तो मेरे ख्याल से बहुत परफेक्ट है, यानी कि नो एरर। और हमारे एस्पिरेंट ने भी यहां पर क्या दिया हुआ है, नो एरर दिया हुआ है। अब देखते हैं क्या क्लास नोट्स में ये चीज करवाई हुई है। आ जाओ जी, एक बार क्लास नोट्स में देख लेते हैं क्या क्लास नोट्स में ये चीज करवाई गई है या नहीं करवाई गई, ठीक है। आ जाओ नीचे देखते हैं, यहां देख लो भाई, ऊपर देख लो, ये रहा कॉन्सेप्ट, ये रहा कॉन्सेप्ट। क्या कह रहा है, ईदर राधा और Sachin has to write this letter, या तो राधा को या तो सचिन को इस पत्र को लिखना है। अब सचिन सिंगुलर है, डेट इज वाई मैंने यहां पर है, यहां पर हम लोगों ने हैज का यूज लिया है, ठीक है। ईदर और और नीदर नॉर दोनों साथ साथ करवाए हुए हैं, आप अपनी आंखों से देख सकते हैं। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं, क्या और कोई क्वेश्चन है जो इस तरह का मैनेज हम लोग कर पा रहे हैं, जो हमें दिख रहा है? चलिए बिल्कुल नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, each of these substances are found in India. अब यहां पर एरर पोर्शन का है, हमारे एस्पिरेंट ने सी में एरर दिया है, सी में एरर क्यों दिया एक बार इसको भी देख लेते हैं। देखो आप में से ज्यादातर बच्चों को लगेगा कि सब्सटेंसेस प्लूरल है तो प्लूरल वर्ब आनी चाहिए, जो कि यहां पर दे भी रखा है आर, लेकिन जब ईच होता है, ऑफ का पैटर्न आ जाए, ईच आ जाए, every of, each of, some of, तो इस ऑफ पैटर्न के बाद हमें क्या देखने को मिलता है, प्लूरल नाउन देखने को मिलता है, क्योंकि इसमें से चूज करके ये वाला निकाल रहे हैं। लेकिन एक्चुअल में जो वर्ब आनी होती है वो पहले शब्द के अकॉर्डिंग आनी होती है। अगर पहला शब्द सिंगुलर है तो सिंगुलर वर्ब, पहला शब्द प्लूरल है तो प्लूरल। अब ईच हमारा सिंगुलर होता है तो एरर कहां हो गया, आर में, क्योंकि यहां पर तो इज आना था, राइट। अब एक काम करते हैं, इसको जरा हम लोग नोट्स में देखते हैं, क्या नोट्स में ये पैटर्न करवाया हुआ है बच्चे को। आ जाओ जी, ठीक है, यहां देख लेते हैं, नोट्स में एक बार क्लियर कर लेते हैं कहां है नोट्स में। ये रहा नोट्स में, ये देखो, each of the plus plural noun, पूरा का पूरा रूल एज इट इज मिल रहा है। Each of the plus plural noun singular verb, verb कैसी आ गई, सिंगुलर वर्ब। सिंगुलर वर्ब क्यों आएगी, क्योंकि ईच अपने बाद कैसी नाउन लेगा, कैसी वर्ब लेगा, सिंगुलर वर्ब लेगा। तो कहता है each of the boy, error हो जाएगा boys, each of the boys has a book, each of the boys has a book. Connect कर पा रहे हैं? चले और कुछ क्वेश्चन है क्या, आ जाओ और देख लेते हैं, कुछ और क्वेश्चन है। अरे भैया ये क्या कर दिया यहां पर, सेम के साथ द, द लगा क्या है, एरर पोर्शन है। I played with same bat that you used, तो मैं यहां पे कह रहा हूं मैं भी उसी तरह के बैट से खेला जैसा तुम्हारे पास है या जिससे तुम खेले, ठीक है। अब यहां पर कॉन्सेप्ट क्या कहता है, सेम। अब देखो जी, अगर यहां पर सेम के पहले दा लगा दिया जाए, दा सेम, तो दा सेम कहता है वैसा ही, क्या कहता है? वैसा ही। और द वेरी कहता है वही। अगर मैं बोलता कि मैं उसी बैट से खेला जिससे तुम खेले तो करेक्ट होता द वेरी, लेकिन यहाँ पे बोला गया है कि मैं वैसे ही बैट से खेला जैसे बैट से तुम खेले, तो आएगा सेम, द सेम। क्योंकि आप यहाँ पर देखो कि हमारे एस्पिरेंट ने भी आंसर किसमें लगाया, बी में लगाया। ये एरर है, बिल्कुल सही एरर है, क्योंकि सेम से पहले क्या मिसिंग था, आर्टिकल द मिसिंग था। अब कहोगे सर नोट्स में कहा है आपके, आज भी हम अपने नोट्स में भी दिखाते कि ये चीज बच्चों को पढ़ाई गई थी या नहीं पढ़ाई गई थी। आ जाओ यहाँ पे, आ जाओ यहाँ पे आ जाओ, रूल देख लो फटाफट से, द सेम, द सेम। आप देख पा रहे होंगे कि जैसे जैसे आपके एग्जाम में आया हुआ है वो सेम पैटर्न यहाँ पे, ठीक है, क्या लिखवाया हुआ है, द सेम। कहता है this is the same boy who met me, ठीक है, टू आवर्स एगो। ये वैसा ही लड़का है जैसा लड़का मुझे दो घंटे पहले अभी मिला था। अगर मैं यहाँ पे वेरी का यूज देता तो वेरी का यूज मतलब हो जाता कि ये वही लड़का था जो दो घंटे पहले मुझे मिला था, ठीक है जी। चलिए अगला क्वेश्चन आ रहे हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, अब जरा ये भी एक बार फोकस कर लेते हैं और क्या क्वेश्चन बचे हैं, ठीक है। मेरे ख्याल से दो तीन क्वेश्चन और है क्योंकि मैंने पंद्रह के आसपास ही क्वेश्चन निकाले थे, क्वेश्चन और भी है, अगर आपको फिर भी और क्वेश्चन चाहिए तो वो भी बता दूँगा, ठीक है। क्वेश्चन कह रहे dash children learn very quickly, ठीक है, तो कुछ का सेंस चाहिए, मैं ए नहीं दे सकता, एन नहीं दे सकता, मच नहीं दे सकता, मच जाता है अनकाउंटेबल नाउन के साथ, ठीक है, कैसे नाउन के साथ, अनकाउंटेबल, तो मेरे पास अनकाउंटेबल नाउन तो नहीं है, चिल्ड्रन है, चिल्ड्रन तो प्लूरल जा रहा है, तो इसके साथ सम जाएगा, तो सम चिल्ड्रन। अब आप कहोगे सर सम कैसे जा सकता है, आ जाओ भैया एक बार चेक कर लेते हैं सम आप लोगों को करवाया था या नहीं करवाया था। यहां देख लीजिए सम का कॉन्सेप्ट, क्योंकि कुछ बच्चे सोचते हैं कि सम के बाद तो सिंगुलर नाउन या सिंगुलर, सिंगुलर वर्ब आनी चाहिए, तो यहां देखते हैं एक बार कॉन्सेप्ट क्या लिखवाया हुआ है। आप लोगों को साफ साफ यहां लिखवाया हुआ है कि सम के बाद सिंगुलर या प्लूरल नाउन, कैसी भी नाउन आती है, लेकिन जो वर्ब आएगी वो डिपेंड करेगा, सिंगुलर नाउन आएगा तो सिंगुलर वर्ब, प्लूरल नाउन आएगा तो प्लूरल वर्ब, जिस तरह की, ठीक है। तो सम, तो सम का कॉन्सेप्ट भी एज इट इज आ रखा है, देख लो, ठीक है जी। अगला क्वेश्चन देख रहे हैं, क्या और कोई क्वेश्चन आ रहा है, आ जाओ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है व्हाट वुड यू डू, एक क्लॉज हमें सेपरेटली दे रखा है, व्हाट वुड यू डू। अब वुड मुझे कहता है करते का सेंस, ठीक है, तुम क्या करते, तुम क्या करते if you won a lottery lots of money. देखो ध्यान देते हैं, मैं जब वुड प्लस वर्ब फर्स्ट की बात कर रहा हूं तो वुड प्लस वर्ब फर्स्ट यानी कि पास्ट टेंस बना रहा है, ठीक है। तो इफ क्लॉज में वुड कभी नहीं आता, ये बात बताया हुआ है, विल भी नहीं आएगा। इफ यू हैव प्रेजेंट आ गया तुरंत काटो, इफ यू विल फ्यूचर आ गया फिर भी कट जाएगा। तो हमारे एस्पिरेंट ने भी सही आंसर दिया हुआ है। तो इफ यू वॉन, वॉन क्या है, second form, second form of the verb क्या बताती है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस। तो सीधा सा वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ जो मेरे को इफ क्लॉज मिलना चाहिए वो पास्ट इंडेफिनिट का मिलना चाहिए, यानी कि वर्ब की सेकंड फॉर्म के साथ मिलना चाहिए, राइट। आ जाओ भैया एक बार चेक कराते हैं आपको यहां से भी, क्या ये पोर्शन सही है और क्या ये एज इट इज लिखवाया हुआ है या नहीं लिखवाया हुआ। यहां देखो।
दिख रहा होगा if, if only, as if, would that, oh that, ठीक है, ये सारे वर्ड्स है जो इंपॉर्टेंटली कनेक्ट करता है एग्जामिनर। यहां आ जाओ, यहां आ जाओ। I would give you money, मैं तुम्हें पैसे देता, वुड के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। लेकिन दूसरा क्लॉज क्या कहता है, if I had money, had मतलब वर्ब की सेकंड फॉर्म। अब यहां पे कंफ्यूज मत होना ना कि सर परफेक्ट टेंस है। अरे भैया परफेक्ट टेंस में हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म जाती है, हैड प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म जाती है। लेकिन जब हमने देखा सेम स्ट्रक्चर आ रहा है, वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म और इफ के साथ वर्ब की सेकंड फॉर्म करवाया हुआ है। फोकस, जो बच्चे मेरे पास ऑलरेडी पढ़ रहे हैं, ठीक है, वो इस बात पे फोकस करो कि आपके नोटबुक में खजाना छुपा हुआ है भाई, फोकस करो। और जो बच्चे कहीं और पढ़ रहे हैं भाई साहब, वो एक बार इस बात को जरूर चेक कर लो कि आपका कंटेंट एग्जाम ओरिएंटेड है या नहीं है। नहीं है तो इस चीज पे काम करो, राइट। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट, अगला पॉइंट क्या कहता है, आ जाओ, और मेरे ख्याल से लास्ट क्वेश्चन है, आज लास्ट क्वेश्चन ले रहे हैं। कहते हैं मैनी एक्सीडेंट्स, मैनी के बाद, मैनी के बाद प्लूरल नाउन है, many accidents, many plural word होता है, मैनी एक्सीडेंट्स। अब जब मैं प्लूरल नाउन ले रहा हूं तो वर्ब भी प्लूरल आनी चाहिए, तो many accidents cause careless driving, sense ही क्लियर नहीं है। Have caused careless driving, are caused by careless driving और will cause careless driving. D तो कट गया, ए कट गया। अब क्या कह रहा है, मैनी एक्सीडेंट्स, भाई होते हैं तो पैसिव वॉइस बनता, ये कहां आ गया? तो बी की पैसिव वॉइस के लिए क्या चाहिए, पैसिव वॉइस के लिए चाहिए बी के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म, बी की फॉर्म। बी की फॉर्म क्या, इज एम आर हमारी किसकी फॉर्म होती है, इज एम आर होती है हमारी बी की फॉर्म, ठीक है ना। यहां देख लो, तो many accidents are caused by careless driving, C option correct है। आपने देखा होगा कि हम लोग का जो एस्पिरेंट है ज्यादातर क्वेश्चन सही करके आया है, ज्यादातर क्वेश्चन सही है, राइट। आ जाओ, अब चेक कराता हूं तुम्हें, अब चेक कराता हूं। यहां देख लो भाई, यहां देख लो, अगर मैं यहां देखूं तो साफ साफ रूल क्या दिया हुआ है, मैनी के बाद प्लूरल नाउन, प्लूरल वर्ब और ऑब्जेक्ट, ठीक है। तो मैनी के बाद कैसा नाउन, प्लूरल, वर्ब कैसी, plural. Many boys has a has arrived, तो यहां पर हैज को इसने गलत करना भूल गया, नीचे देखो हैव यहां तो लिखा हुआ है इसने, नोट्स में यहां हैज को क्रॉस करना भूल गया ये, राइट। तो मैनी बॉयज हैव अराइव्ड, बहुत से लड़के पहुंच चुके हैं या बहुत सारे लड़के पहुंच चुके हैं। तो आई होप आपने देखा कि भाई किस तरह से क्वेश्चन कनेक्ट हो रहे हैं। छोटा मोटा एग्जामिनेशन नहीं है, सीडीएस एग्जामिनेशन की बात कर रहा हूं। और अगर 50% पेपर एज इट इज बड़ा मिल जाए तो बात क्या, ठीक है। चलिए इसी उम्मीद के साथ कि आप लोग आगे पढ़ाई अच्छे से करते रहे, रहेंगे, ठीक है। हाँ, लेकिन जहां से भी पढ़ रहे हैं, जो भी पढ़ रहे हैं, जरूर आपका पढ़ा हुआ एग्जाम ओरिएंटेड, एग्जाम ओरिएंटेड होना चाहिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। तो आज के लिए यही रखते हैं। Thank you.